Hello my lovely bakers, welcome to the Charu's cake bake. तो आज हम एक ब्रांड न्यू एपिसोड के साथ आ चुके हैं। तो आज का एक ये चॉकलेट फ्लेवर केक है और beginner friendly cake भी है। तो उस वीडियो को पूरा बिना स्किप किए देखे, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँचे। और प्लीज़ चारूस केक बेक को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और खूब सारा प्यार दें। तो पहले क्रम कोटिंग के लिए हमने थ्री लेयर्स में केक को कट कर दिया है और इसको असेंबल करना चालू कर दिया है। तो फर्स्ट लेयर को मैंने कट किया और क्रीम अप्लाई किया और फिर मैंने इसके ऊपर गनाश डाला है थोड़ा। फिर सेकेंड लेयर को रखा और क्रीम अप्लाई करना स्टार्ट कर दूँगी। क्रीम पिंक कलर की इसके लिए है क्योंकि इससे पहले का जो मेरा ऑर्डर था उसकी क्रीम बच गई थी, तो वो क्रीम वेस्ट तो नहीं कर सकते, इसके लिए मैंने डाला। तो और इसलिए ये क्रीम पिंक कलर की है, किसी को डाउट रहे तो इसलिए बता रही हूँ। तो उससे कुछ फ़र्क पड़ना नहीं है वैसे भी। तो क्रीम लगाई, बस पिंक क्रीम मेरे पास इतनी थी तो फिर वाइट क्रीम डाल के मैंने उसको करना स्टार्ट कर दिया है। तो इसको भी सेकेंड लेयर को अच्छे से स्मच करेंगे, फिर गनाश डालेंगे और फिर हम इसके ऊपर फाइनल लेयर को रख के केक को फाइनल फिनिशिंग करेंगे। तो अच्छे से क्रीम को अप्लाई कर दिया है मैंने पूरे में और अब मैं इसके ऊपर गनाश डालूँगी और फिर फाइनल लेयर रखूँगी। तो ये एकदम beginner friendly cake है, कोई भी इसको बना सकता है, बहुत ही इजी और एकदम बेकरी स्टाइल केक है। तो एक्स्ट्रा क्रीम को लेते हुए अच्छे से इसको क्रम कोट करने के बाद अब इसके गनाश डाल रही हूँ मैं और गनाश डालने के बाद मैं इसके ऊपर फाइनल लेयर को रख दूँगी। फाइनल लेयर को रख दिया है और इस प्रोसेस को करने के बाद मैं इसको फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। तो इस प्रोसेस को ही क्रम कोटिंग बोलते हैं हम। तो देखो अब मैं इसके ऊपर फाइनल हल्की हल्की सी क्रीम लगा के उसको छोड़ दूँगी। तो अच्छे से उसको स्मच करते हुए पैलेट नाइफ़ की हेल्प से पैलेट को 90 डिग्री एंगल में रखते हुए हम इसको पूरा अच्छे से क्रम कोट कर लेंगे। और जैसे ही इसकी क्रम कोटिंग हमारी फिनिश हो जाएगी, हम इसको फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ देंगे। और सेट होने के बाद, निकालने के बाद हम इसकी फाइनल आइसिंग करेंगे। फिर हम क्रीम को एक पाइपिंग बैग में भर के उसके केक के ऊपर अच्छे से निकाल लगाएंगे और केक को क्रम कोट करके मैंने सेट कर दिया था और फिर ये फाइनल फिनिशिंग करी है। तो वो बीच में प्रोसेस ऐसे दिखाते नहीं है फ्रिज में रखने का, लाने का, तो आप ये ना सोचे कि डायरेक्ट ही कर रहे हो। और पाइपिंग बैग में क्रीम लगा के जैसे अप्लाई करोगे ना तो प्रोसेस आपका एकदम इजी हो जाएगा। बहुत ही जल्दी का ऑर्डर था और दो तीन ऑर्डर थे तो काफ़ी फटाफट फटाफट बनाने का था।
तो मैंने जैसे ही इसके ऊपर पाइपिंग बैग से क्रीम लगाने के बाद मैंने इस पर जिगजैग स्क्रैपर घुमाना स्टार्ट कर दिया। आप है ना, अगर आपके पास टाइम हो, मेरा बहुत अर्जेंट का भी था और हमारे को तो अभी आदत भी हो गई है तो इन सारी एक दो स्किप भी कर लेते हैं ना, जैसे स्टेप और नेक्स्ट स्टेप कर लेते हैं डायरेक्ट ही तो भी फिनिशिंग वगैरह हम फाइनली मैनेज कर ही लेते हैं। बट अगर आप beginner हो तो प्लीज़ एक बार प्लेन स्क्रैपर घुमाए और फिर जिगजैग पैटर्न डार्क करना चालू करें तो उससे आपकी फिनिशिंग और भी ज़्यादा और बेहतरीन आएगी। तो जिगजैग पैटर्न घुमाया एकदम अच्छे से और फिर ऊपर से भी उसको एक सा करने के बाद हम इसकी ऊपर की डिज़ाइनिंग स्टार्ट कर देंगे। तो एकदम beginner friendly cake है तो आप समझ ही जाओ, एकदम सिंपल सी डिज़ाइन है जो हर कोई बना पाए और ऐसे एकदम बेकरी स्टाइल भी है। तो दोनों ही चीज़ें हैं, सिंपल है, इसका मतलब ये नहीं कि बेकरी स्टाइल नहीं है, तो दोनों ही इसमें मैनेज किया और स्क्रैपर को अच्छे से घुमाया जब तक मेरे को फाइनल फिनिशिंग नहीं लगी। अगर कहीं खुला रह जाए तो उधर फिर से क्रीम अप्लाई करे और उसको अच्छे से स्क्रैपर की हेल्प से स्क्रैप कर दे एक्स्ट्रा क्रीम को। फिर हमने जैसे ही हमारी फाइनल फिनिशिंग हो गई है, उसके बाद हम ऊपर की डिज़ाइनिंग के लिए वाइट क्रीम में मैं यहाँ पे फ्यूशिया कलर ऐड कर रही हूँ और उसको मिक्स करने के बाद ये कुछ इस तरीके का दिखेगा गाइस। तो ये इस कलर को फ्यूशिया बोलते हैं और उसको फिर मैंने पाइपिंग बैग में भर दिया और उसके रोजेट बनाने मैंने स्टार्ट कर दिए हैं। तो थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ते हुए हम इस तरीके से रोजेट बनाएंगे। तो देखो क्रीम पे टच करने के बाद ऐसे गोल घुमाते हुए सेंटर में ले जाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा बीच में मैंने गैप छोड़ा है। तो इस तरीके से आप भी गैप छोड़ते हुए अच्छे से इसके ऊपर रोजेट बना दें। रोजेट बनने के बाद बीच में उसी नोज़ल से हम स्टार्स बनाने चालू करेंगे। जो हमने दो रोजेट के बीच में गैप छोड़ा है उधर हम स्टार्स बनाएंगे और स्टार्स को बनाते हुए पूरे को अच्छे से फिल कर देंगे। तो इस तरीके से हम पूरे में स्टार्स बनाएंगे। देखो बिल्कुल गैप नहीं छोड़ेंगे और अच्छे से इसमें हम स्टार्स बनाएंगे। जो भी गैप हमने छोड़ा है ना दो रोजेट के बीच में, बराबर से उसको फिल तुल करते हुए एकदम से कियारा का वो जो डिज़ाइन होता है वो वाला पूरा कंप्लीट करेंगे। जैसे पूरा सर्कल होता है ना प्रॉपर से, तो रोजेट के बीच में सेम ही फ्यूशिया कलर के हम स्टार्स करेंगे। तो जैसे ही हमारे ये स्टार्स कंप्लीट हो जाएंगे, हम इसके ऊपर और पूरे में स्टार्स करने के बाद सेम फ्यूशिया कलर की ही हम बॉर्डर बनाएंगे। तो देखो ना हमने इसमें एक्स्ट्रा नोज़ल यूज़ किया, ना बार बार क्रीम चेंज करिए। तो देखो कितना सिंपल प्रोसेस में ही हम इसको बना रहे हैं। और देखो जैसे ही बॉर्डर बनना स्टार्ट हो गया कितना सुंदर लग रहा है।
और पूरे में हम इस बॉर्डर को वो ड्रॉ करके कंप्लीट कर देंगे। तो गाइस हल्के हल्के हाथों से प्रेस करें और आगे की तरफ़ खींचते हुए हम ये बॉर्डर बनाएँगे। और देखो कितना सुंदर लग रहा है और इसी बॉर्डर से हम इसकी पूरी सर्कल कंप्लीट करेंगे। तो देखो जैसे जैसे बॉर्डर्स एजेस पे वगैरह आनी चालू हो जाती है तो एकदम फिनिश्ड लुक कितना आता है। तो बॉर्डर्स वगैरह बनाने से ना केक का लुक सुंदर हो जाता है। फिर मैंने पाइपिंग बैग में सेम ही रोजेट लिया है और वाइट क्रीम को अभी भरा है और इस तरीके से देखो हम फ्लावर्स बना रहे हैं। सेम जैसे हमने नीचे बॉर्डर बनाया वो बॉर्डर के जैसे ही बॉर्डर गोल गोल खींच के जैसे पेटल्स की तरफ़ नहीं बनाते, ऑपोजिट डायरेक्शन में चार आए तो चार और पाँच आए तो पाँच, इस तरीके से हम बना रहे हैं और ये पेटल्स का शेप दे रहे हैं। तो अब आपको नियर बाय दिख रहा होगा, लाइटिंग की वजह से वाइट का, वाइट पे इतना इफ़ेक्ट नहीं आ रहा है, पर देखो अभी अभी जो ड्रॉ कर रही हूँ फ्लावर वो पता चल रहा है। देखो पाँच पेटल्स का कितना सुंदर फ्लावर बना है। तो जहाँ हमने रोजेट बनाया उधर नहीं, जहाँ हमने स्टार्स बनाए ना उधर हम ये वाले बनाएँगे। तो इस तरीके से ये वाइट फ्लावर्स बनाते हुए हम पूरे डिज़ाइन को अच्छे से कंप्लीट कर देंगे। और जैसे ही हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हमारा केक बिल्कुल भी तैयार है, सिंपल, एलिगेंट और बहुत ही सुंदर। तो इस तरीके से ये पूरा ही कंप्लीट हो चुका है। अब इसके हम फाइनल फिनिशिंग भी हो चुकी है, बॉर्डर्स बन चुकी है। तो अब इसके ऊपर हम स्प्रिंकल्स और जो बर्थडे टॉपर लगना है वो डालेंगे। बर्थडे टॉपर लग चुका है, स्प्रिंकल्स लग चुके हैं। स्प्रिंकल्स को मैंने रोजेट के बीच में एकदम अच्छे से अरेंज किया है। तो इस तरीके से आप भी अरेंज करें और ये केक का हमारा फाइनल लुक है। गाइस आपको कैसा लगा ज़रूर बताएँ और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँचे। जो हमने वाइट रोजेट बनाए थे उसके ऊपर भी हमने स्प्रिंकल्स डालना स्टार्ट कर दिया है। तो ये गाइस हमारे केक का फाइनल लुक है एंड बहुत ही सुंदर बना था, बहुत ही अच्छा बना था। जब मैं इसका दूर से फ़ोटो दिखाऊंगी और वीडियो, तब आपको समझ में आएगा कि हमारा केक का फाइनल लुक और आउटकम कैसा आया था। एकदम सिंपल, एकदम एलिगेंट बेकरी स्टाइल और कोई भी इसको बना सकता है। तो आप भी बनाएं अपने फैमिली में, फ्रेंड्स के लिए। तो छोटे बड़े स्प्रिंकल्स डाल के मैंने पूरे को इसको अच्छे से कवर कर दिया था और केक बहुत ही सुंदर लग रहा था। ट्रस्ट मी गाइस, देखिए ये इसका फाइनल लुक है, कितना सुंदर लग रहा है। और फाइनल लुक को अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ क्या करना है पता ही है आपको, like share and subscribe, friends and family में शेयर और ढेर सारा प्यार और कमेंट। तो हाँ, happy baking guys, keep showering your love on Charu's cake bake. Bye.